Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम अगले क्वेश्चन की बात करेंगे जो कि आपका जूलॉजी का क्वेश्चन नंबर 18 है, ठीक है। जूलॉजी का क्वेश्चन नंबर आपका 18 है और ये आपका है Bsc, ठीक है, सेकंड सेमेस्टर के लिए, ठीक है, Bsc पार्ट वन और सेकंड सेमेस्टर के लिए यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं। तो अब से लेकर, अब से पहले हमने एक से लेकर 17 तक जितने भी आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है उनको हमने डिस्कस कर लिया है। आज हम बात करेंगे 18 नंबर क्वेश्चन की, ठीक है, जो कि आपसे पूछ रहा है कि रक्त से आप क्या समझते हो, ठीक है, यानी कि ब्लड क्या है, कहने का मतलब यह है ब्लड क्या है ये बताना है आपको। रक्त की रचना यानी कि रक्त की जो रचना है वो कौन कौन से कंपोनेंट से मिलकर बनी है, कह रहा है रचना और कंपोजिशन एवं कार्यों का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो पहले बताना है कि ब्लड होता क्या है, इसकी रचना क्या है और कंपोजिशन यानी कि इसके संघटक कौन कौन से हैं, किन किन से मिलकर ये बना हुआ है आपका, ठीक है, और इसके कार्यों का वर्णन आपने करना है। या आपसे पूछ सकता है कि रक्त की कोशिकीय तथा अकोशिकीय रचना का वर्णन कीजिए, ठीक है। क्या करना है आपको, सेलुलर और असेलुलर कंपोनेंट्स ऑफ ब्लड बताना है, ठीक है, इन दोनों का वर्णन करना है। तो चलिए बात करते हैं आंसर की, क्या लिखना है आपको अगर इस तरह से आंसर पूछा जाए तो। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। और अगर आपको किसी वीडियो का पीडीएफ फॉर्म चाहिए, ठीक है, किसी वीडियो का पीडीएफ फॉर्म चाहिए तो उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, जहां से आप पीडीएफ फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आंसर करते हैं कि ब्लड है क्या। ब्लड कह रहा है यह एक प्रकार का शरीर में बहने वाला, ठीक है, क्या है आपका सर्कुलेटिंग द्रव है, ठीक है, शरीर में बहने वाला एक क्या है आपका फ्लूइड है या लिक्विड हम कह सकते हैं। कह रहा है यह है, यह क्या करता है, कनेक्टिव टिश्यू फ्लूइड के नाम से भी जाना जाता है, इसे हम संयोजी ऊतक द्रव के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं, संयोजी ऊतक, संयोजी ऊतक द्रव के नाम से भी इसी को जानते हैं, ठीक है, यानी कि कनेक्टिव टिश्यू फ्लूइड के नाम से भी इसको जाना जाता है ब्लड को। कह रहा है रक्त सभी फ्लूइड से अधिक मॉडिफाइड होता है, सभी फ्लूइड से जो आपके जितने भी आपके फ्लूइड हैं या द्रव हैं उन सबसे कैसा होता है, ये अधिक मॉडिफाइड होता है, ठीक है। तथा यह ऑक्सीजन तथा न्यूट्रिएंट्स को सेल तक लेकर जाता है। जो आपके पोषक होते हैं, जो भोजन में आप पोषक ग्रहण करते हैं, ठीक है, न्यूट्रिएंट्स जो आप ग्रहण करते हैं भोजन के माध्यम से और ऑक्सीजन जो आप श्वसन में लेते हैं, इन दोनों को सेल तक लेकर पहुंचाता है, ठीक है, यानी कि कोशिकाओं तक लेकर कौन जाता है, आपका ब्लड जाता है। और कह रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड एवं बाकी वेस्ट प्रोडक्ट को कैरी करके रिलीज करता है। बाकी आपका जो कार्बन डाइऑक्साइड बनता है उसके अलावा और आपके जो वेस्ट पदार्थ होते हैं, ठीक है, उनको क्या करता है, कैरी करता है, यानी कि लेकर आता है और क्या करता है, उनको रिलीज करता है, ठीक है, उत्सर्जित करता है।
कह रहा है इनके रिस्पेक्टिव ऑर्गन्स में, ठीक है, किनके, इनके रिस्पेक्टिव ऑर्गन्स में, मतलब कौन ऑक्सीजन को, कौन कार्बन डाइऑक्साइड को लाएगा, कौन आपके जो वेस्ट प्रोडक्ट है उनको कौन सा अंग लेकर आएगा, ठीक है, बाहर निकालेगा। तो ये क्या है, रिस्पेक्टिव अंग है, ठीक है। संगठन की अगर हम बात करें, कंपोजिशन की, यानी कि किस किस से मिलकर ये बना है, कौन कौन से इसमें जो है संगठन पाए जाते हैं, ठीक है। सबसे पहले कह रहा है ब्लड मुख्य रूप से दो अवयवों का बना होता है। कितने अवयवों का बना होता है ब्लड आपका? ब्लड आपका दो अवयवों का बना होता है, ठीक है। कहने का मतलब फर्स्ट आपका क्या हो जाएगा, नंबर एक ब्लड प्लाज्मा। क्या हो जाएगा आपका? ब्लड प्लाज्मा, ठीक है, बीपी नहीं है, ब्लड प्लाज्मा है, तरल भाग होता है, ठीक है। ब्लड प्लाज्मा आपका क्या होता है, एक तरल भाग होता है ब्लड का, ठीक है। सेकंड क्या होता है आपका, सेलुलर कंपोनेंट्स। क्या होता है, सेलुलर कंपोनेंट्स या विभिन्न कोशिकाएं, ठीक है। तो ये दो चीजें मिलकर क्या बनाती हैं आपका, ब्लड बनाती हैं। तो यहाँ लिख दें सेलुलर कोशिकाएं, ठीक है, सेलुलर सेल्स। तो इन दोनों चीजों से आपका क्या बनता है, ब्लड बनता है, ठीक है। क्या होता है आपका ब्लड प्लाज्मा और क्या होगा आपका सेलुलर सेल्स होंगी, ठीक है, सेलुलर कंपोनेंट्स, ठीक है, यानी कि कोश, विभिन्न कोशिकाएं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें ब्लड प्लाज्मा या रुधिर प्लाज्मा की, तो यहाँ पर रुधिर प्लाज्मा आपका क्या हो जाएगा कि यह पूरे रक्त का 54% होता है। आपके अंदर जितना ब्लड है, मान लो 100% है, उसमें से आपका 54% क्या होता है आपका 54% आपका होता है ब्लड प्लाज्मा, ठीक है। कितना होता है, 54% ब्लड प्लाज्मा होता है तथा जल से डेढ़ गुना अधिक चिपचिपा होता है या विस्कस होता है, ठीक है। जल की तुलना में यह कितना कैसा होता है, जल से डेढ़ गुना अधिक कैसा होगा, चिपचिपा होता है या आपका विस्कस होता है, मतलब जल से थोड़ा गाढ़ा होता है। कहने का मतलब ये है, यह भी दो चीजों का बना होता है। अब आपका जो ब्लड प्लाज्मा है वो दोबारा से आपका दो चीजों का बना होता है, ठीक है। तो वो चीजें कौन कौन सी हैं जो आपके ब्लड प्लाज्मा में पाई जाती हैं, ठीक है। तो ये आपकी क्या हो जाएंगी, एक आपका जल हो जाएगा, दूसरा क्या हो जाएगा आपका ठोस पदार्थ जो आपके ब्लड प्लाज्मा में घुले रहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो जल है वो आपका ब्लड प्लाज्मा में कितना होता है और उस वो किस तरह से जो है इसमें घुला रहता है। जल ब्लड प्लाज्मा का 91 से 92% भाग जल होता है। कितना होता है भाई, 91 से 92% भाग आपका क्या होता है, वाटर होता है। अब कितना रह गया आपका, 9 से 8, 8 से 9% आपका बचा हुआ वो क्या होगा आपका ठोस पदार्थ होगा, ठीक है। तो भाई 90 से 91 से 92% आपका क्या हो जाएगा, वाटर हो जाएगा, ठीक है। कह रहा है ये निम्न कार्य करता है। अब वाटर के निम्न कार्य हैं, क्या क्या कार्य हैं? नंबर एक, शरीर में रक्त की मात्रा को निर्धारित करता है। कौन? वाटर, ठीक है। आपकी जो ब्लड की मात्रा है या क्वांटिटी है उसको कौन मेंटेन करता है आपका वाटर, ठीक है, नंबर वन। सेकंड आपने याद रखना है कि ब्लड प्रेशर नियंत्रित करता है। तो आपका वाटर का दूसरा काम क्या होता है कि बीपी को कंट्रोल करना। किसको?
बीपी को क्या करना, नियंत्रित करना, ठीक है। थर्ड क्या हो जाता है, यह शरीर के अन्य द्रवों को भी उत्पन्न करता है, यानी कि शरीर के अंदर जो और आपके द्रव होते हैं, फ्लूइड्स होते हैं, उनको भी क्या करता है, ये उत्पन्न करता है या प्रोड्यूस करता है, ठीक है। क्या करता है, प्रोड्यूस करता है। फोर्थ में आपने क्या लिखना है कि यह रक्त को मीडियम बनाता है। क्या बनाता है, रक्त को मीडियम बनाता है, ठीक है, जिससे कि वह आपका क्या कर सके, फ्लो कर सके। सेकंड, ठोस भाग की अगर हम बात करें, ब्लड प्लाज्मा में अगर हम ठोस भाग या सॉलिड पार्ट्स की बात करें तो ये कौन-कौन से हैं, तो ये करीब आपके 8 से 9% रहते हैं। सॉलिड पार्ट्स कितने होते हैं आपके, 8 से 9%, और जो कि आपका वाटर कितना था, 91 टू 92% कितना था, 91 टू 90%, और ठोस कितना होता है आपका, करीब 8 से 9% के आसपास, ठीक है, भाग ब्लड प्लाज्मा के होते हैं, ठीक है। जो ठोस पदार्थ है वो 8 से 9% भाग किसके होते हैं, ब्लड प्लाज्मा के होते हैं, और 91 से 92% किसके होते हैं, वाटर के होते हैं, ठीक है। तथा दो तरह के होते हैं। अब ये भी आपके जो ठोस भाग हैं, ये आपके सॉलिड पार्ट्स हैं, ये आपके दोबारा से दो तरह के होते हैं। तो कौन-कौन से होते हैं, फर्स्ट आपका क्या हो जाएगा, ऑर्गेनिक, ठीक है, कौन सा हो जाएगा आपका ऑर्गेनिक, यानी कि कार्बनिक पदार्थ क्या हो जाएंगे आपके, कार्बनिक, कार्बनिक पदार्थ, ठीक है, कार्बन कंटेनिंग, ठीक है, यानी कि जिनमें कार्बन विद्यमान रहता है उन्हें हम कार्बनिक पदार्थ कहते हैं। सेकंड आपका क्या हो जाएगा, इनऑर्गेनिक, क्या होता है आपका, अकार्बनिक। दूसरा क्या हो जाएगा आपका, अकार्बनिक, जिनमें आपका कार्बन नहीं होता उन्हें अकार्बनिक पदार्थ कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका जो ठोस भाग है प्लाज्मा में पाया जाता है, ये दोबारा आपका दो प्रकार का होता है, कौन कौन सा आपका, एक ऑर्गेनिक और दूसरा कौन सा होता है आपका इनऑर्गेनिक, ठीक है, ऑर्गेनिक और आपका इनऑर्गेनिक। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो ऑर्गेनिक पार्ट्स है, ठीक है, ठोस भाग का, ठोस का ऑर्गेनिक भाग है वो क्या होता है, ऑर्गेनिक कंपोनेंट्स यानी कि कार्बनिक यौगिक, ये क्या होते हैं, ये आपके 6 से 8% होते हैं। कितने होते हैं जो आपके ऑर्गेनिक कंपोनेंट होते हैं, ये आपके कार्बनिक यौगिक होते हैं, इनकी मात्रा कितनी होती है आपकी, 6 से 8% होती है, ठीक है। तथा विभिन्न प्लाज्मा प्रोटीन के रूप में पाए जाते हैं। किस रूप में पाए जाते हैं, प्लाज्मा प्रोटीन, यानी कि ये इस तरह के प्लाज्मा होते हैं जिनमें क्या पाया जाता है आपका प्रोटीन पाया जाता है, जैसे फाइब्रिनोजन हो गया आपका, प्रोथ्रोम्बिन हो गया, ये क्या है आपके प्लाज्मा प्रोटीन है, ठीक है, और ग्लोबुलिन हो गया, ठीक है। तो इस तरह के ये प्रोटीन, प्रोटीन प्लाज्मा के रूप में आपके पाए जाते हैं, जो कि आपके क्या है, सॉलिड पार्ट्स के ऑर्गेनिक कंपोनेंट हैं। क्या है, ठोस भाग के ऑर्गेनिक कंपोनेंट हैं, ठीक है। तो ये किस रूप में पाए जाते हैं आपके, फाइब्रिनोजिन और आपका प्रोथ्रोम्बिन और आपका ग्लोबुलिन, ठीक है। सेकंड अगर हम बात करें जो कि आपका था इनऑर्गेनिक कंपोनेंट, क्या था आपका, इनऑर्गेनिक या अकार्बनिक यौगिक। क्या था आपका? अकार्बनिक यौगिक या अकार्बनिक आपका पदार्थ, ठीक है। तो इसकी मात्रा कितनी होती है? ये करीब आपके पॉइंट नौ परसेंट होते हैं। याद रखना कितने होते हैं? पॉइंट नौ परसेंट जो है इनका भाग होता है, ठीक है। कितना? पॉइंट नौ परसेंट। जैसे आपका सोडियम आयन हो गया, कैल्शियम आयन हो गया, मैग्नीशियम आयन हो गया और क्लोरीन आयन आदि। तो इनका भाग कितना होता है आपके बॉडी में? लगभग लगभग जीरो पॉइंट नौ परसेंट, ठीक है, जीरो पॉइंट नौ परसेंट। ये आयनिक फॉर्म में पाए जाते हैं और ये किस फॉर्म में पाए जाते हैं? आयनिक अवस्था में पाए जाते हैं, ठीक है। दूसरा आपका क्या है? दूसरा था आपका सेलुलर कंपोनेंट्स। क्या था? सेलुलर कंपोनेंट्स, यानी कि कोशिकाओं से बना हुआ भाग, ठीक है। ब्लड का दूसरा भाग क्या है? सेलुलर कंपोनेंट्स, जो कि आपका कोशिकाओं से बना हुआ भाग होता है। तो इसकी अगर हम बात करें तो ये आपका करीब 45 से 46 परसेंट पाया जाता है, ठीक है। कोशिकाओं का बना भाग 45 से 46 परसेंट भाग पाया जाता है, ठीक है। उच्च कोटि के जानवरों में यह तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? तीन प्रकार का होता है आपका कोशिकाओं से बना भाग, ठीक है, उच्च कोटि के जानवरों में। तो पहला क्या होगा आपका? आरबीसीएस, जिन्हें रेड ब्लड सेल्स कहते हैं या रक्त रुधिर कणिकाएं कहते हैं। सेकंड क्या होता है आपका? डब्ल्यूबीसीएस, जिन्हें श्वेत रुधिर कणिकाएं कहते हैं। एंड थर्ड आपका क्या हो जाएगा? ब्लड प्लेटलेट्स। क्या हो जाएगा? ब्लड प्लेटलेट्स हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें आपका आरबीसी क्या होता है? आरबीसी क्या होता है, ठीक है, लाल रक्त कणिकाएं, ठीक है। लाल रक्त कणिकाओं को हम जानेंगे जो कि आपका ब्लड का एक पार्ट है, ठीक है, एक भाग है आरबीसी, ठीक है, लाल रक्त कणिकाएं। इन्हें इरिथ्रोसाइट भी कहते हैं। क्या कहते हैं इनको? इरिथ्रोसाइट भी कहते हैं। ये गोल आपकी तस्तरी के आकार की होती हैं। कैसी होती हैं? ये आपकी गोल और तस्तरी के आकार की जो है होती हैं, ठीक है। कैसी होंगी? गोल और तस्तरी के आकार की जो है ये आपकी होती हैं, ठीक है, आरबीसी। तथा स्तनधारियों में नॉन न्यूक्लिएटेड यानी कि बिना नाभिक के, इनमें बीच में आपका जो है नाभिक नहीं पाया जाता है, ठीक है, नाभिक नहीं पाया जाता है, होती हैं। कैसी होती हैं? नॉन न्यूक्लिएटेड यानी कि इनमें न्यूक्लियस जो है नहीं पाया जाता है इनमें आपका स्तनधारियों में, ठीक है, या मैमल्स में। कह रहा है इनका आकार 7.5 माइक्रो होता है। कितना होता है? 7.5 म्यू यानी कि माइक्रो होता है, इसके लगभग होता है। तथा मोटाई कितनी होगी आपकी? One upon forty four micro, ठीक है, कितनी होती है? One upon forty four micro. तो ये आपको याद रखना है आकार और इसकी जो है लंबा मोटाई। इनकी संख्या मनुष्य में 50 लाख प्रति क्यूबिक मिलीमीटर होती है। कितनी होती है? 50 लाख, ठीक है, प्रति क्यूबिक मिलीमीटर यानी कि घन मिलीमीटर। कितनी होती है? एम एम का घन, ठीक है, 50 लाख प्रति मिलीमीटर होती है, प्रति क्यूबिक मिलीमीटर होती है। इनके भीतर आपका हीमोग्लोबिन जो आपका पदार्थ होता है, जैसे आपका ब्लड का रंग जो है रेड होता है, नाम का रेस्पिरेटरी पिगमेंट भरा होता है। कौन सा भरा होता है आपका? हीमोग्लोबिन नाम का रेस्पिरेटरी क्या भरा होता है आपका, एक पिगमेंट या वर्णक जो है भरा होता है। इनमें साइटोप्लाज्म में पाए जाने वाले, अब क्या होता है कि साइटोप्लाज्म में पाए जाने वाले स्ट्रक्चर माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी कॉम्प्लेक्स आदि नहीं पाए जाते हैं, जो कि आपके साइटोप्लाज्म में पाए जाते हैं मोस्टली। क्या क्या? माइटोकॉन्ड्रिया आपका साइटोप्लाज्म पाया जाता है, गोल्जी बॉडी या गोल्जी कॉम्प्लेक्स आपका साइटोप्लाज्म में पाया जाता है, लेकिन आरबीसीएस में यह नहीं पाया जाता है, ठीक है। रेड ब्लड सेल्स में ये आपका नहीं पाया जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया और गोल्जी, गोल्जी कॉम्प्लेक्स, ठीक है। इनकी रचना लाल बोन मैरो से होती है। किसमें होती है? आपका रेड बोन मैरो में होती है, ठीक है। रेड बोन मैरो में जो है आपकी आरबीसी की क्या होती है? रचना होती है, ठीक है। कहाँ पर बनती है आपकी आरबीएम, ठीक है, रेड बोन मैरो में, जिससे इरिथ्रोपोइसिस कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? इरिथ्रोपोइसिस, ठीक है। आरबीसीएस, आरबीएम से यानी कि लाल बोन मैरो से, कहाँ से? लाल बोन मैरो से आरबीसीएस का बनना, क्या कहते हैं इसको? इरिथ्रोपोइसिस कहते हैं, ठीक है। इनका जीवन काल लगभग कितना होता है? 120 दिन, यानी कि लगभग लगभग ये 4 मंथ तक रह सकती हैं। कितने मंथ तक? 4 मंथ तक जो है ये जीवित रह सकती हैं। उसके बाद ये क्या हो जाती है? पुनः नष्ट हो जाती हैं और पुनः नहीं बन जाती हैं, ठीक है। तो ये प्रक्रम जो है इनका चलता रहता है। संख्या कितनी होनी चाहिए इनकी? 50 लाख प्रति क्यूबिक मिलीमीटर, ठीक है, 50 लाख प्रति क्यूबिक मिलीमीटर इनकी संख्या होती है बॉडी में। नेक्स्ट दूसरा क्या था आपका? डब्ल्यूबीसी या व्हाइट ब्लड कार्पल्स, ठीक है, व्हाइट ब्लड कार्पल्स या सेल्स, या इनको ल्यूकोसाइट भी कहते हैं। क्या कहते हैं इनको? ल्यूकोसाइट के नाम से भी इनको जानते हैं, ठीक है, डब्ल्यूबीसी को। कह रहा है श्वेत रुधिर कणिकाएं या श्वेत रुधिर कणिकाएं भी इनको कहते हैं, ठीक है, डब्ल्यूबीसी। ये कोशिकाएं शरीर में रक्षा का कार्य करती हैं। किसका कार्य करती हैं? रक्षा का कार्य करती हैं, ठीक है। जैसे आपकी बॉडी में कोई वायरस या बैक्टीरिया अटैक करता है तो उनका, उनसे ये आपके बॉडी को सुरक्षा प्रदान करती हैं, ठीक है, या इम्यून सिस्टम को ये जनरेट करती बनाती हैं। क्योंकि इनमें, इनमें आपका फैगोसाइटोसिस क्या होता है? फैगोसाइटोसिस यानी कि भक्षण, क्या होता है इनमें? भक्षण का गुण पाया जाता है, ठीक है, भक्षण का गुण यानी कि जो आपका बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया, उनको क्या करती है? खा जाती है, नष्ट कर देती है, ठीक है। ये न्यूक्लिएटेड होती है। कैसी? इनमें आपका क्या पाया जाता है? इनमें आपका न्यूक्लियस पाया जाता है, ठीक है। क्या पाया जाता है इनमें आपका?
न्यूक्लियस इनमें आपका पाया जाता है किसमें? डब्ल्यूबीसी में, ठीक है। तो ये कैसी होती है आपकी? न्यूक्लिएटेड होती हैं। कह रहा है ब्लड में डब्ल्यूबीसी का नॉर्मल नंबर 4500, कितना? 4500 से लेकर आपका कितना होता है? 11000, कितना होता है आपका? 11000, ठीक है, पर माइक्रोलीटर। कितना होता है? पर माइक्रोलीटर, ठीक है, यानी कि साढ़े चार हजार से ग्यारह हजार डब्ल्यू बी सी पर माइक्रोलीटर, यानी कि एक माइक्रोलीटर में आपकी साढ़े चार से साढ़े ग्यारह हजार जो है आरबीसीएस देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। एक माइक्रोलीटर में साढ़े चार से ग्यारह हजार तक डब्ल्यूबीसी या श्वेत रुधिर कणिकाएं जो है देखने को मिलती हैं, ठीक है। इनके साइटोप्लाज्म के स्ट्रक्चर के आधार पर दो भागों में बांटा गया है भाई। अब इनको क्या है, साइटोप्लाज्म के स्ट्रक्चर या साइटोप्लाज्म की संरचना के आधार पर इनको दो भागों में जो है बांटा गया है। तो वो कौन-कौन से दो भाग हैं जरा देख लेते हैं। डब्ल्यूबीसी के कौन-कौन से दो भाग हैं जिनको साइटोप्लाज्म के स्ट्रक्चर के आधार पर दो समूहों में बांटा गया है। फर्स्ट आपका क्या हो जाएगा, ग्रेन्युलोसाइट्स। क्या हो जाएगा आपका? फर्स्ट हो जाएगा ग्रेन्युलोसाइट्स, सेकंड क्या हो जाएगा आपका एग्रेन्युलोसाइट, ठीक है, ग्रेन्युलोसाइट्स और एग्रेन्युलोसाइट्स। तो ये दो भाग हैं जो कि डब्ल्यूबीसी के हैं। किसके हैं? डब्ल्यूबीसी के। और इनको किनके आधार पर बांटा गया है? साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म के स्ट्रक्चर के आधार पर, ठीक है, किसके आधार पर? साइटोप्लाज्म के स्ट्रक्चर के आधार पर इनको दो भागों में बांटा गया है, जो कि आपका क्या है, ग्रेन्युलोसाइट और एग्रेन्युलोसाइट, ठीक है, याद रहेगा। सबसे पहले बात करेंगे ग्रेन्युलोसाइट की। किसकी? ग्रेन्युलोसाइट्स। ये क्या होता है आपका, कह रहा है इनका साइटोप्लाज्म ग्रेन्युलर यानी कि दानेदार। कैसा होता है इनका जो साइटोप्लाज्म होता है, ठीक है, मान लो जो जीव जीव द्रव्य भरा होता है उनमें वो कैसा होता है, इनका दानेदार होता है, ठीक है, कैसा होता है, दानेदार या रबेदार कह सकते हैं, ठीक है, होता है। ये आपकी तीन प्रकार की होती हैं। अब दोबारा से डब्ल्यूबीसी को आपको दो भागों में बांटा गया था। अब कह रहा है सबसे पहला क्या था, ग्रेनुलोसाइट, ग्रेनुलोसाइट, दूसरा था ग्रेनुलोसाइट। अब इनको दोबारा से तीन भागों में बांट दिया है। कितने भागों में? जो ग्रेनुलोसाइट्स हैं इनको आपका दोबारा से तीन भागों में जो है बांट दिया है, ठीक है, कितने भागों में बांट दिया है? तीन भागों में। तो फर्स्ट आपका क्या हो जाएगा, न्यूट्रोफिल्स। क्या हो जाएगा आपका, न्यूट्रोफिल्स, ठीक है। न्यूट्रोफिल की अगर हम बात करें तो इनकी संख्या सबसे अधिक होती है। किसकी संख्या? न्यूट्रोफिल की संख्या सबसे अधिक होती है आपकी, ठीक है। डब्ल्यूबीसीएस में करीब 60 से 70% जो है इनका आकार 9 से 17 माइक्रो तक होता है, ठीक है। संख्या कितनी होगी इनकी? 60 से 70% तक ये जो है पाई जाती है। कौन? न्यूट्रोफिल, ठीक है। किसमें? डब्ल्यूबीसी की बात कर रहे हैं यहाँ पर हम। और इनका आकार कितना होता है? सात, नौ से नौ से सत्रह माइक्रो तक, तथा न्यूक्लियस न्यूक्लियस लोबुलर, यानी कि कई पिंडों में बटा रहता है। जो आपका न्यूक्लियस होता है वो कैसा होता है? लोब्यूलर होता है, ठीक है। लोब्स में आपका ये न्यूक्लियर जो है बटा रहेगा, ठीक है, कई खंडों में या कई लोब्स में आपका बटा रहता है। कह रहा है खंडों की संख्या तीन से पांच तक होती है, यानी कि जो न्यूक्लियस है उसके खंडों की संख्या आपकी कितनी होगी? तीन से पांच तक होती है। इसका, इनका मुख्य कार्य बाहरी तत्वों को क्या करना होता है? फैगोसाइटोसिस, यानी कि भक्षण करना होता है। किसका? जो हम पढ़ रहे हैं न्यूक्लियोफिल्स, जो कि आपका क्या है? ग्रेन्युलोसाइट्स का फर्स्ट पार्ट है। किसका? ग्रेन्युलोसाइट्स का फर्स्ट पार्ट है। तो इनका मुख्य कार्य क्या हो गया? इनका मुख्य कार्य हो गया आपका फैगोसाइटोसिस, यानी कि भक्षण करना, ठीक है। बाहर से जो आपका वायरस या बैक्टीरिया आएगा उनको ये क्या करेंगे? उनका भक्षण करेंगे, ठीक है। दूसरा आपका है इओसिनोफिल। क्या है आपका? इओसिनोफिल, ठीक है। सेकंड है आपका डब्ल्यूबीसी का इओसिनोफिल। तो इनका आकार कितना होता है आपका? 10 से 12 माइक्रो। कितना होता है? 10 से 12 माइक्रो होता है, ठीक है। और कह रहा है साइटोप्लाज्म के ग्रेन्यूल्स कम तथा बड़े होते हैं। इनके अंदर जो साइटोप्लाज्म या जीवद्रव्य होता है वो क्या होता है? ग्रेन्यूल्स कम होते हैं, यानी कि दानेदार, यानी कि दाने ये जो रवेदार होते हैं वो कम होते हैं, लेकिन कैसे होते हैं आपके? बड़े होते हैं, ठीक है। कैसे होंगे आपके? थोड़े बड़े होंगे, लेकिन संख्या में कैसे होंगे? कम होंगे, ठीक है। कह रहा है न्यूक्लियस बाइलोब्ड, यानी कि दो खंडों में बटा रहता है। न्यूक्लियस कैसा होता है आपका? बाइलोब, ठीक है, दो खंडों में विभाजित, ठीक, कैसा होगा? दो खंडों में विभाजित होता है, ठीक है, इसका बना होता है। और कह रहा है इनकी संख्या तीन से पांच तक होती है। कितनी होती है? जो आपका इओसिनोफिल है इनकी संख्या कितनी होती है आपकी? तीन से पांच तक होती है, ठीक है, तीन या चार या पांच, ठीक है। इनकी संख्या फेफड़ों की बीमारी में बढ़ जाती है। जब आपको फेफड़ों से संबंधित कोई बीमारी होती है तो आपका जो इओसिनोफिल है ये आपके बढ़ जाते हैं, ठीक है। कब? जब आपको फेफड़ों से या लंग से संबंधित कोई बीमारी होती है तब ये बढ़ जाते हैं। और कह रहा है इन बीमारी को इओसिनोफिलिया कहते हैं। क्या कहते हैं? इओसिनोफिलिया कहते हैं, ठीक है। इओसिनोफिलिया कब? जब फेफड़ों से संबंधित कोई बीमारी हो जाती है आपको तो इओसिनोफिल बढ़ जाती है, ठीक है। इओसिनोफिल की जो मात्रा है वो बढ़ जाती है, तब उस रोग को कहते हैं इओसिनोफिलिया। क्या कहते हैं? इओसिनोफिलिया कहते हैं। कह रहा है हाई इओसिनोफिलिया के कारण जब आप ये रोग गंभीर हो जाएगा तो क्या होगा? इन्फ्लेमेश इन्फ्लेमेशन एवं अदर अदर डेबिलिटिंग डिजीज होते हैं, ठीक है। तो इसके कारण आपके और भी डिजीज आपको घेर लेते हैं, ठीक है, ईसोफिलिया में, ठीक है।
नेक्स्ट, ये जो आपके स्ट्रक्चर दे रखे हैं जितने भी हमने अभी तक पढ़े थे, ठीक है। हमने क्या पढ़ा था? इरिथ्रोसाइट्स। क्या पढ़ा था? इरिथ्रोसाइट्स हमने पढ़ा था, जो कि आपका कुछ इस तरह की संरचना होती है इनकी, ठीक है। इरिथ्रोसाइट है, ये आपका क्या है? आपका साइटोप्लाज्म भरा हुआ है, ठीक है। दूसरा हमने पढ़ा था मोनोसाइट्स। क्या पढ़ा था? तो मोनोसाइट्स की संरचना आपकी कुछ इस तरह से होती है, जिनमें भीतर आपके कुछ इस तरह से जो है भरा रहता है सैक, बाहर आपका क्या है, ये कुछ इस तरह से जीव द्रव्य रखा रहता है। सेकंड था आपका लिम्फोसाइट, ठीक है। क्या होता है? लिम्फोसाइट या डब्ल्यूबीसी। तो इनकी संरचना आपकी कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगी, ठीक है। ये आपकी क्या है? लिम्फोसाइट, ठीक। ये क्या हो जाएगा आपका? लिम्फोसाइट्स। नेक्स्ट आपका क्या हो जाएगा? न्यूट्रोफिल। क्या हो जाएगा आपका? न्यूट्रोफिल, ठीक है। क्या था आपका? न्यूट्रोफिल। तो उसकी संरचना आपकी कुछ इस तरह से जो है आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है, न्यूट्रोफिल की, ये इस तरह से। तो ये संरचनाएं जो है आप बनाना सीख लेना, ठीक है। ये संरचनाएं आप बनाना सीख लेना। ये हो गया न्यूट्रोफिल। उसके बाद क्या पढ़ा था आपने? इसिनोफिल। क्या पढ़ा था? इओसिनोफिल। क्या था आपका? इओसिनोफिल, जिसकी संरचना आपको कुछ इस तरह से जो है देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो ये आपकी इओसिनोफिल की संरचना हो जाएगी, ठीक है। इस तरह से कुछ आपको इनका चित्र जो है बना लेना है। एंड अब आपका क्या आएगा? बेसोफिल। क्या है आपका? बेसोफिल की संरचना कुछ आपकी इस तरह से हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो जाएगा आपका? ये बेसोफिल हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो गया आपका, ठीक है। तो ये क्या है आपका? Various types of cell of the blood. तो ये आपके ब्लड की या रक्त की विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं हैं, ठीक है। विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं हैं किसकी? आपकी ब्लड की, ठीक है। कोशिकाएं किसकी? ब्लड की या रक्त की विभिन्न प्रकार की जो है कोशिकाएं हैं। स्ट्रक्चर देख लो तो बना लेना। नेक्स्ट थर्ड क्या है आपका? थर्ड आपका है बेसिलोफिल। क्या है आपका? बेसिलोफिल, ये वाला, ठीक है। तो ये थोड़े छोटे होते हैं, इनका आकार कैसा होता है? छोटा होता है, ठीक है। आकार कितना होगा? लगभग आठ माइक्रो। इनका आकार कितना होता है? लगभग आठ माइक्रो का होता है, जो कि छोटे होते हैं। इनमें केवल एक पिंड का सेम के बीज का आकार होता है। कैसा होता है? एक पिंड, यानी कि एक खंड का या एक लोब्ड का, ठीक है। किसका? एक लोब्ड जो है आपका सेम के बीज का आकार होता है। ये आपका आकार कैसा है? एक लोब्ड है और कैसा है आपका? सेम के आकार का होता है, ठीक है। न्यूक्लियस होता है सेम के बीज के आकार का जो है न्यूक्लियस, जो आपका न्यूक्लियस है वो कैसा होगा? सेम के बीज के आकार का, ठीक है। किस तरह का होगा? सेम के बीज के आकार का क्या होगा आपका न्यूक्लियस जो है आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। साइटोप्लाज्म में ग्रेन्यूल्स की संख्या बहुत कम होती है, ठीक है। जो साइटोप्लाज्म भरा रहता है इसमें ग्रेन्यूल्स की संख्या बहुत कम होती है।
बी आपका क्या था? बी था आपका एग्रे न्यूलोसाइट्स। क्या था? एग्रेन्यूलोसाइट्स, ठीक है। अब आपका बी ऑप्शन आ, बी आपका आ गया है, जिसमें क्या पढ़ना है आपको? एग्रेन्यूलोसाइट्स, ठीक है। पहला था ग्रेन्यूलोसाइट्स में हमने ये सब कुछ पढ़ा था, अब पढ़ना है एग्रेन्यूलोसाइट्स, ठीक है। तो कह रहा है साइटोप्लाज्म ग्रेन्यूल नहीं, ग्रेन्यूलर नहीं होता है, इनका जो जीव कोशिका द्रव्य होता है वो आपका दानेदार नहीं होता है, ठीक है। कैसा नहीं होता है? दानेदार नहीं होता है, ठीक है। इनका जीव द्रव्य दानेदार नहीं होता है। कह रहा है ये दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। अब आपका एग्रेन्यूलोसाइट्स भी आपके दो प्रकार के होते हैं। फर्स्ट आपका क्या हो जाएगा? मोनोसाइट। क्या हो जाएगा आपका? मोनोसाइट, ठीक है। एग्रेन्यूलोसाइट्स में फर्स्ट क्या हो जाएगा आपका? मोनोसाइट हो जाएगा। ये काफी बड़े अर्थात 14 से 15 माइक्रोमीटर माइक्रोन के होते हैं। कितने होते हैं? 14 से 15। इनका आकार काफी बड़ा होता है, ठीक है। 5 से 6% तक पाए जाते हैं। कौन? जो आपके मोनोसाइट्स होते हैं वो उनकी मात्रा, उनकी मात्रा कितनी होती है? लगभग 5 से 6% तक जो है इनकी मात्रा होती है। तथा न्यूक्लियस किडनी शेप्ड होता है। इनका जो न्यूक्लियस होता है वो कैसा होता है? किडनी के आकार का होता है। कैसा होगा? किडनी के आकार का होता है। क्या आपका इनका न्यूक्लियस, ठीक है, किसका? मोनोसाइट्स का। कह रहा है प्रोटोजन के संक्रमण के समय इनकी संख्या बढ़ जाती है, ठीक है। जब आपका संक्रमण फैलता है तो इनकी संख्या क्या होती है? बढ़ जाती है। किसकी? मोनोसाइट्स की, ठीक। सेकंड लिम्फोसाइट्स, क्या है दूसरा आपका? लिम्फोसाइट्स है। कह रहा है इनका न्यूक्लियस काफी बड़ा होता है। अब इनका न्यूक्लियस कैसा होता है? काफी बड़ा होता है, इनका न्यूक्लियस बड़ा होता है, ठीक है। इनके अंदर जो न्यूक्लियस होगा वो कैसा होगा? काफी बड़ा होगा तथा गोल होता है, ठीक है, बड़ा होता है और गोल होता है। इनके आकार के अनुसार ये दो प्रकार की होती हैं। किनके? जो आपका लिम्फोसाइट्स है उनका न्यूक्लियस कैसा होता है? काफी बड़ा होता है और गोल होता है। तो इसी के आकार पर, ठीक है, इनके आकार के अनुसार इन्हें दो भागों में बांटा गया है। कौन कौन सा आपका? पहला हो जाएगा स्मॉलर लिम्फोसाइट्स, यानी कि छोटी लिम्फोसाइट्स। इनका जो है आकार कितना होगा? साढ़े सात माइक्रो तक, लगभग पाँच पॉइंट सात पॉइंट पाँच माइक्रो तक, यानी कि ये इनका आकार इतना होता है सेवन पॉइंट फाइव माइक्रो तक का, ठीक है। दूसरा है आपका लार्जर लिम्फोसाइट, इनका आकार कितना होता है भाई? बारह माइक्रो का, ठीक है। तो इनको आकार के अनुसार दो भागों में बांट दिया गया है। एक तो आपका स्मॉलर लिम्फोसाइट होता है, दूसरा लार्जर। स्मॉलर स्मॉलर लिम्फोसाइट का साइज कितना होता है? 7.5 माइक्रोन, जबकि लार्जर लिम्फोसाइट का जो है आकार कितना होता है? 12 माइक्रोन होता है, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट।
अब आपने लिखना है इनकी परसेंटेज 20 से 30 परसेंट तक होता है, ठीक है। किनकी परसेंटेज? जो आपका मोनोसाइट्स था, लिम्फोसाइट्स, इनकी मात्रा 20 से 30 परसेंट तक होती है और इन्फेक्शन यानी कि संक्रमण में इनकी संख्या बढ़ जाती है, संक्रमण में इनकी संख्या बढ़ जाती है और ये किसका काम करते हैं? भक्षण का कार्य जो है करती हैं। थर्ड आपका आ जाता है ब्लड प्लेटलेट्स। क्या आ जाता है? ब्लड प्लेटलेट्स, जो कि ब्लड का आपका थर्ड पार्ट है, ठीक है। अभी तक हमने क्या पढ़ा था? अभी हमने पढ़ा था डब्ल्यूबीसी और क्या पढ़ा था? आरबीसी। अब आपका क्या आ गया? अब आपका आ गया प्लेट, ब्लड प्लेटलेट्स, ठीक है, ब्लड प्लेटलेट्स, ठीक। अब हमने पढ़ना है ब्लड प्लेटलेट्स, ठीक है, या इनको कहते हैं थ्रोम्बोसाइट्स। क्या कहते हैं? थ्रोम्बोसाइट्स भी कहते हैं। तो ये बहुत ही छोटे, करीब 1.5 माइक्रो से 3 माइक्रो तक के होते हैं। इनका आकार कैसा होता है? बहुत ही छोटा होता है, जो कि 1.5 माइक्रो से 3 माइक्रो तक के होते हैं, ठीक है। इनकी संख्या 2.5 से 5 लाख प्रति एमएम होती है। कितनी होती है? 2 लाख से 2.5 लाख से 5 लाख, ठीक है, 2.5 लाख से 5 लाख प्रति एमएम, ठीक है, प्रति एमएम, ठीक है, मिलीमीटर, यानी कि एक मिलीमीटर में आपको इनकी संख्या कितनी मिल जाएगी? 2.5 लाख से 5 लाख तक, ठीक है। ये आपका थ्रोम्बोप्लास्टिन, जो कि आपका क्या होता है, एक प्रकार का प्रोटीन होता है, बनाते हैं। क्या बनाते हैं ये? थ्रोम्बोप्लास्टिन का निर्माण करते हैं। कौन? आपके ब्लड प्लेटलेट्स। जब ये ब्रोकन ब्लड वेसल्स के पास आती हैं तो प्लेटलेट्स के टेंटिकल्स बन जाते हैं। किसके? ब्रोकन ब्लड वेसल्स के। मान लो जहां पर आपकी कोई ब्लड वेसल्स है या ब्लड वाहिका है, वो कैसी हो गई, टूट गई है या ब्रेक हो गई है, तो क्या बनाते हैं ये? प्लेटलेट्स के टेंटिकल्स बना लेते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं रक्त के कार्य, ठीक है, फंक्शन ऑफ ब्लड। तो इसके कुछ कार्य दे रखे हैं, बस वो आपने पढ़ लेना है और इस तरह से आपका क्वेश्चन जो है कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले कार्य क्या हो जाएगा? नंबर एक, हीमोग्लोबिन एक रेस्पिरेटरी पिगमेंट का कार्य करता है। इसके अंदर जो हीमोग्लोबिन होता है, ठीक है, ब्लड के अंदर, वो एक रेस्पिरेटरी या श्वसन तंत्र के वर्णक का कार्य करता है, ठीक है। यह ऑक्सीजन को ऊतकों तक पहुंचाता है। क्या काम होता है इसका? ऑक्सीजन को ऊतकों तक पहुंचा पहुंचाना, ठीक है। आपके अंदर जो हीमोग्लोबिन होता है ये ऑक्सीजन से बाइंड कर जाता है और क्या बना लेता है? ऑक्सी हीमोग्लोबिन। क्या बना लेता है आपका? ऑक्सी हीमोग्लोबिन, जो कि आपकी सभी कोशिकाओं तक या सभी ऊतकों तक पहुंच जाता है इसी के माध्यम से ऑक्सीजन आपका, ठीक है। सेकंड कह रहा है कार्बन का ट्रांसपोर्ट भी रक्त द्वारा होता है। अब भी आपके सेल्स में, कोशिकाओं में जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा, ठीक है, CO2 बनेगा, वो बाहर निकलेगा, ठीक है। तो उसका ट्रांसपोर्ट भी कौन करता है? आपका ब्लड ही करता है, ठीक है। थर्ड आपका क्या हो जाएगा? पोषक तत्वों को आंतों से सोखकर, किससे? आंतों से। जो आप भोजन करते हैं, जो आप भोजन के साथ में पोषक तत्व या न्यूट्रिएंट्स लेते हैं, उनको आंतों से सोखकर कोशिकाओं तक पहुंचाने का कार्य भी कौन करता है? आपका ब्लड करता है, ठीक है। फोर्थ आपका हो जाएगा उत्सर्जन पदार्थों को उत्सर्जी अंगों तक पहुंचाना। अब जो आपके उत्सर्जित पदार्थ होते हैं, यानी कि शरीर से बाहर निकलने वाले वेस्ट पदार्थ होते हैं जिन्हें कहते हैं, उनको कहाँ पहुंचाना? उत्सर्जी अंगों तक पहुंचाने का कार्य आपका ये करता है, ठीक है। एक्सेक्रेटरी ऑर्गन्स तक आपका ब्लड ही पहुंचाता है। फिफ्थ की अगर हम बात करें तो कह रहे हैं पूरे शरीर के तापक्रम को स्थिर रखता है कौन? ब्लड। ब्लड का काम क्या होता है? और आपका पूरे शरीर के टेम्परेचर को जो है मेंटेन करके रखना, ठीक है, टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है। सिक्स कह रहा है हार्मोन को गंतव्य तक पहुंचाना, यानी कि जो आपके बॉडी के अंदर हार्मोन सिक्रेट होते हैं उनको गंतव्य यानी कि उनके स्थान तक पहुंचाना, कहाँ पहुंचाना? उनके स्थान तक जो है पहुंचाने का कार्य भी ब्लड ही करता है आपका। सेवेंथ कह रहा है ल्यूकोसाइट्स द्वारा संक्रमण कीटाणुओं को नष्ट करता है। कौन? ल्यूकोसाइट द्वारा संक्रमण कीटाणुओं को नष्ट करता है। ल्यूकोसाइट्स का काम क्या होता है? ये भक्षण की तरह काम करती है, जो कि संक्रमण को खत्म करने का काम करती है। एट कह रहा है कोएगुलेशन, जो हमने पढ़ा था रक्त स्कंदन, क्या पढ़ा था आपने? रक्त स्कंदन, ठीक है, रक्त स्कंदन कोएगुलेशन की क्रिया करता है, जिससे अतिरिक्त रक्त विनाश नहीं हो पाता है, ठीक है। कोएगुलेशन, मान लो अगर हमारी बॉडी कहीं से कट जाती है, हम कट जाते हैं तो ब्लड आपका तुरंत बहने लगता है, और उस ब्लड को बहने के लिए क्या होता है, बहने से रोकने के लिए आपका प्लाज्मा, ठीक है, प्रोथ्रोम्बिन और आपका फाइब्रिनोजन, ये सब प्रोटीन्स आकर क्या करते हैं, एक गाढ़ा पदार्थ या क्या बना लेते हैं, एक वहां पर जेल टाइप बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं, एक वहां पर आपका जेल टाइप, एक थोड़ा आपका गाढ़ा लिक्विड बना लेते हैं, जिससे कि आपका ब्लड बहना और कम हो जाता है, ठीक है, जिससे कि आपका अतिरिक्त जो है रक्त विनाश नहीं होता है। तो कोएगुलेशन या रक्त स्कंदन का कार्य भी आपका कौन करता है, ब्लड करता है। नेक्स्ट कह रहा है इनमें हीटिंग क्षमता होती है, क्या होती है इसमें, हीटिंग क्षमता भी आपकी ब्लड में जो है पाई जाती है, ठीक है। टेन कह रहा है शरीर में इम्यूनिटी पैदा करता है, आपके शरीर के अंदर क्या करता है, प्रतिरक्षा पैदा करता है, क्या करता है, प्रतिरक्षा पैदा करता है, ठीक है, जिससे कि बाहरी जो आपके बैक्टीरिया वायरस आपके शरीर में एंटर करते हैं तो उनसे क्या करता है, ये बचाता है, ठीक है। नेक्स्ट इलेवन, यह शरीर में एक निश्चित पीएच बनाए रखता है, क्या करता है, शरीर के अंदर एक निश्चित पीएच को जो है बनाए रखता है, ठीक है। ओ नो नो।
इम्यूनिटी शरीर में क्या करता है? इम्यूनिटी पैदा करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है आपका? यह शरीर में एक निश्चित पीएच को बनाए रखता है, जिससे कि आपके शरीर में जो पीएच यानी कि अम्ल, अम्ल की मात्रा जो उत्सर्जित होती है, अम्ल आपका जो जनरेट होता है, तो उसकी मात्रा को क्या करता है? मेंटेन करता है, ठीक है। जिससे कि अगर कम ज़्यादा हो जाता है तो हमारे क्या हो जाती है, पेट में एसिडिटी हो जाती है, ठीक है, जिसे अम्लीयता कहते हैं। नेक्स्ट ट्वेल्व, यह शरीर के सभी लिक्विड्स का स्रोत है। ब्लड आपका क्या है, बॉडी के अंदर जितने भी आपके लिक्विड्स हैं उन सभी का स्रोत है या सोर्स माना जाता है, यानी कि यहीं से सारे लिक्विड्स का सिक्रेशन होता है। नेक्स्ट थर्टीन, यह बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करता है। क्या करता है? बॉडी के टेम्परेचर या तापमान को रेगुलेट करता है, ठीक है, उसको बनाए रखता है, स्थिर बनाए रखता है, ठीक है। तो ये सभी काम होते हैं आपके ब्लड के, ठीक है। कितने आपके थर्टीन यहाँ पर हैं आपके जो है थर्टीन, ठीक है। तो ये आपके ब्लड फंक्शंस हैं जो कि आपको याद रखना है, ठीक है, रट लेना है, पढ़ लेना है अच्छे से। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन हो जाता है पूरा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो। इस तरह के अच्छे अच्छे क्वेश्चन देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and share the video.